परीक्षा के लिए रट रहे हैं? समय से अधिक काम करने का प्रयास कर रहे हैं? तनाव वो अनुभूति है जो तब महसूस होती है जब हमें चुनौती मिलती है या हम अभिभूत होते हैं। तनाव एक कठिन शारीरिक प्रतिक्रिया है जो आपके पूरे शरीर में से गुजरती है। अल्पावधि में तनाव लाभदायक हो सकता है, पर जब ये बहुत बार या बहुत लंबे समय तक होता है, तब आपकी आदिम लड़ाई या तनाव प्रतिक्रिया न केवल आपके दिमाग को बदल देती है, बल्कि शरीर के अन्य अंगों और कोशिकाओं को नुकसान भी पहुंचाती है। आपकी अधिवृक्क ग्रंथि कॉर्टिसोल, एपिनेफ्रिन, जिसे एड्रेनलिन और नॉरएपिनेफ्रिन भी कहा जाता है, नामक तनाव हार्मोन छोड़ती है। चूँकि ये हार्मोन आपके रक्त प्रवाह से होकर गुजरते हैं, वे आसानी से आपकी रक्तवाहिकाओं और हृदय तक पहुँच जाते हैं। एड्रेनलिन के कारण आपका दिल तेजी से धड़कता है और वो समय के साथ आपका रक्तचाप बढ़ाती है, जिससे हाइपरटेंशन होता है। कॉर्टिसोल रक्त वाहिकाओं की एंडोथीलियम या आंतरिक लाइनिंग के सामान्य रूप से काम न करने का कारण भी बन सकता है। वैज्ञानिक अब जानते हैं कि ये एथेरोस्क्लेरोसिस या कोलेस्ट्रॉल के प्लाक के बनने की प्रक्रिया शुरू होने का शुरुआती कदम है। ये सारे परिवर्तन आपके दिल के दौरे या स्ट्रोक की आशंका को बढ़ा देते हैं। जब आपके दिमाग को तनाव का पता चलता है तो वो आपकी ऑटोनॉमिक तंत्रिका प्रणाली को सक्रिय कर देता है। तंत्रिका कनेक्शनों के इस नेटवर्क द्वारा आपका मस्तिष्क आपकी आंतों के तंत्रिका तंत्र को तनाव की जानकारी देता है। आपके पेट में तितलियाँ पैदा करने के अलावा ये मस्तिष्क आंत का कनेक्शन प्राकृतिक लयबद्ध संकुचन कर सकता है, जो आपके आंत के माध्यम से भोजन को स्थानांतरित करता है, जिससे इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होता है और एसिड के प्रति आपकी आंत की संवेदनशीलता बढ़ सकती है, जिससे आपको हार्टबर्न महसूस होने की अधिक संभावना होती है। आंत के तंत्रिका तंत्र के माध्यम से तनाव आपकी आंतों के बैक्टीरिया की संरचना और प्रकार्य को भी बदल सकता है और आपके पाचन और समग्र स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। क्या जीर्ण तनाव आपकी कमर को प्रभावित करता है? जी हाँ, कॉर्टिसोल आपकी भूख को बढ़ा सकता है। वो आपके शरीर को ऊर्जा के भंडारों को भरने के लिए अधिक ऊर्जा वाले खाद्य पदार्थ और कार्बोहाइड्रेट खाने के लिए कहता है, जिससे आपको फास्ट फूड या मीठी नमकीन चीजें खाने की इच्छा होती है। कॉर्टिसोल का उच्च स्तर भी आपको उन अतिरिक्त कैलोरी को आंत या गहरे पेट की चर्बी के रूप में डाल सकता है। इस तरह के फैट से आपकी पैंट के बटन लगाना मुश्किल हो जाता है। ये एक ऐसा अंग है जो हार्मोन और साइटोकाइन नामक प्रतिरक्षा प्रणाली रसायनों को सक्रिय रूप से रिलीज करता है, जो हृदय रोग और इंसुलिन प्रतिरोध जैसे पुराने रोग होने का जोखिम बढ़ा सकता है। स्ट्रेस हार्मोन प्रतिरक्षा कोशिकाओं को विभिन्न तरीकों से प्रभावित करते हैं।
आरंभ में वे हमलावरों से लड़ने और चोट के बाद ठीक होने में मदद करते हैं, लेकिन जीर्ण तनाव कुछ प्रतिरक्षा कोशिकाओं की कार्यशक्ति को मंद कर सकता है, जिससे संक्रमण की आशंका बढ़ जाती है और चोट के ठीक होने में अधिक समय लगता है। लंबा जीवन जीना चाहते हैं? आपको अपने पुराने तनाव पर अंकुश लगाना पड़ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह छोटे टेलोमेयर्स के साथ भी जुड़ा हुआ है, क्रोमोसोम के शूलेस टिप के सिरे जो कोशिका की उम्र को नापते हैं। जब भी कोशिका विभाजित होती है तो टेलोमेयर्स क्रोमोसोम के डीएनए की प्रतिलिपि बनाना संभव करते हैं ताकि कोशिका का आनुवांशिक कोड क्षतिग्रस्त ना हो और हर कोशिका विभाजन के बाद आकार में छोटी हो जाती है। जब टेलोमियर्स बहुत छोटे हो जाते हैं तो कोशिका और विभाजित नहीं हो सकती है और मर जाती है। जैसे कि ये पर्याप्त नहीं था, जीर्ण तनाव और भी कई तरीकों से आपके स्वास्थ्य को हानि पहुंचा सकता है, जिनमें एक्ने, बालों का झड़ना, यौन शिथिलता, सिरदर्द, मांसपेशियों का तनाव, ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई, थकान और चिड़चिड़ापन शामिल हैं। तो आपके लिए इन सब का क्या मतलब है? आपका जीवन हमेशा तनावपूर्ण परिस्थितियों से भर जाता है, लेकिन आपके दिमाग और पूरे शरीर के लिए खास ये है कि आप उस तनाव के प्रति कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। यदि आप उन स्थितियों को उन चुनौतियों के रूप में देख सकते हैं जिन्हें आप नियंत्रित कर सकते हैं और मास्टर कर सकते हैं, तो आप अल्पावधि में बेहतर प्रदर्शन करेंगे और लंबे समय तक स्वस्थ रहेंगे। यदि समय के प्रबंधन को लेकर आपको तनाव हो रहा है, तो हमारे पास कंप्यूटरों से आपके लिए कुछ सुझाव हैं। इस वीडियो में देखें कि मशीनें क्या कहना चाहती हैं।